अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, like, share और कमेंट्स कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकॉन दबाइए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए।
अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, आज हम adado ka ilm इसमें बैनुल अक़वामी और रोमन हिंदसे से मुतालिक सवालात हल करेंगे। बैनुल अक़वामी हिंदसे चीज़ों को गिनने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले एदाद गिनती के एदाद कहलाते हैं। इनके नामों एक, दो, तीन वगैरह को बिलतरतीब वन, टू, थ्री वगैरह हिंदसे इस्तेमाल करके लिखते हैं। इन हिंदसों को बैनुल अक़वामी हिंदसे कहते हैं। यहाँ पर आपको चार्ट में दिखाया हुआ है बैनुल अक़वामी हिंदसे और उर्दू रस्म ख़त। सिफ़र के लिए हम ज़ीरो इस्तेमाल करते हैं, एक के लिए वन, दो के लिए टू, तीन के लिए थ्री, फोर के लिए चार, इस तरह से आगे की तमाम एदाद हम लिखते हैं। रोमन हिंदसे, रोमन हिंदसों के निज़ाम में किसी भी अदद को ज़ाहिर करने के लिए हुरूफ़ तहजी के सात हुरूफ़ इस्तेमाल करते हैं। मकाम तब्दील होने से अलामत की कीमत तब्दील नहीं होती, यानी इस निज़ाम में हिंदसों की कोई मकामी कीमत नहीं होती। यहाँ पर रोमन हिंदसे और बैनुल अक़वामी हिंदसे का आपको चार्ट दिखाया हुआ है। वन के लिए हम आई इस्तेमाल करते हैं, फाइव के लिए वी, टेन के लिए एक्स, फिफ्टी के लिए एल, हंड्रेड के लिए सी, फाइव हंड्रेड के लिए डी एंड थाउजेंड के लिए एम। यानी एक के लिए आई, पाँच के लिए वी, दस के लिए एक्स, पचास के लिए एल, सौ के लिए सी, पाँच सौ के लिए डी, हज़ार के लिए एम।
अगर आई की अलामत वी या एक्स के बाएं तरफ लिखी जाए तो आई की कीमत वी या एक्स की कीमत में से तफरीक करते हैं। वी को बड़े अदद के बाएं तरफ नहीं लिखते। दस से बड़े एदाद लिखने हो तो पहले इस अदद को दहाइयों के ग्रोह में लिखिए, फिर इकाइयों के लिए मुनासिब हिंदसे लिखिए। अब हम सवालात हल करेंगे। नंबर एक है, अदद सैंतालीस लाख चार सौ सात को बैनुल अक़वामी हिंदसों में लिखिए। मुतबादिलात दिए हुए हैं। नंबर एक सैंतालीस हज़ार चार सौ सात, नंबर दो सैंतालीस लाख चार सौ सात, नंबर तीन चार लाख सत्तर हज़ार चार सौ सात, नंबर चार चार लाख चौहत्तर हज़ार सात। यहाँ पर दिए हुए अदद में हज़ार और दस हज़ार के मकामात के हिंदसे नहीं दिए गए हैं, इसलिए इन मकामात पर सिफ़र लिखना चाहिए। ये दूसरा मुतबादिल है, इसलिए हम दो नंबर वाले दायरे में रंग भरेंगे।
सवाल नंबर दो, अदद चौबीस को रोमन अदद में किस तरह लिखेंगे? यहाँ पर हमें चौबीस बराबर यानी बीस जमा चार, बीस के लिए हम दो एक्स लिखेंगे। बीस में दो दस है इसलिए हम दो एक्स लिखेंगे और चार के लिए हम आई और वी का इस्तेमाल करेंगे। चौबीस बराबर दो एक्स और आई वी इस तरह से अदद बनता है। तो ये मुतबादिल नंबर चार है, इसलिए हम चार नंबर वाले दायरे में रंग भरेंगे।
दस और अट्ठाईस के हासिल जमा को रोमन हिंदसे में किस तरह लिखेंगे? यहाँ पर दस जमा अट्ठाईस बराबर अड़तीस होते हैं। दस से बड़े अदाद लिखने हो तो हम दस को दहाई के ग्रोह में लिखते हैं। तो यहाँ पर हम अड़तीस में तीन दहाई है तो तीन मरतबा एक्स लिखेंगे और पाँच के लिए हम बी इस्तेमाल करते हैं और तीन के लिए तीन आए। यहाँ पर इस तरह से एक नंबर वाले मुतबादिल में दिखाई दे रहा है, इसलिए हम एक नंबर वाले दायरे में रंग भरेंगे। बैनुल अक़वामी हिंदसों का इस्तेमाल करके आप अदद तीन लाख तीन सौ तीन को किस तरह लिखेंगे? यहाँ पर नंबर एक दिया हुआ है तीस तीन तीस हज़ार तीन सौ तीन, नंबर दो तीस हज़ार तैंतीस, नंबर तीन तीन लाख तीन सौ तीन, नंबर चार तीन लाख तैंतीस। यहाँ पर सही मुतबादिल नंबर तीन है क्योंकि लाख और दस लाख के मकामात पर हिंदसे नहीं दिए हुए हैं। यहाँ पर हमें सिफर सिफर लिखना है और सही मुतबादिल है नंबर तीन।
यहाँ पर आपको रोमन हिंदसों में मिसाल दी हुई है, नौ जमा छः ज़रब दो बराबर कितने।
हम यहाँ पर हिंदसे लिखकर उसका अमल करेंगे। नौ जमा छः ज़रब दो बराबर कितने, इसमें पहले हम ज़रब का अमल करेंगे। छः ज़रब दो बराबर बारह। अब इसमें नौ जमा करने पर हमारा जवाब इक्कीस आता है। इक्कीस में दो मरतबा दस है, दस जमा दस दो मरतबा, इसलिए हम दो एक्स लेंगे और एक के लिए हम आई लेंगे। यहाँ पर मुतबादिल दो में सही जवाब है, इसलिए हम दो नंबर वाले दायरे में रंग भरेंगे। बारह जमा बारह तकसीम चार बराबर कितने? यहाँ पर
हम पहले तकसीम का अमल करेंगे और फिर जमा का। अगर हम बारह को चार से तकसीम करते हैं तो हमारा जवाब तीन आता है और इसमें हम बारह जमा करते हैं तो इसका जवाब पंद्रह आता है। पंद्रह लिखने के लिए हम दस जमा पाँच बराबर पंद्रह लिखते हैं। दस के लिए एक्स इस्तेमाल करेंगे और पाँच के लिए हम वी इस्तेमाल करेंगे। पंद्रह के लिए यहाँ पर एक्स और वी नंबर तीन में दिया हुआ है, इसलिए हम तीन नंबर वाले दायरे में रंग भरेंगे। मंदरजा ज़ैल को मुख्तसर कीजिए जिसमें रोमन हिंदसे इस्तेमाल किए गए हैं। मिसाल दी हुई है एम बटे एल ज़रब डी तफरीक सी बटे एक्स एल। पहले हम इसमें कीमत डालेंगे एम यानी हज़ार बटे एल यानी पचास ज़रब डी की कीमत पाँच सौ तफरीक सी की कीमत सौ बटे चालीस। सबसे पहले हम यहाँ पर तकसीम अगर करते हैं तो हमारा हज़ार बटे पचास का जवाब बीस आता है और पाँच सौ तफरीक सौ करते हैं तो इसका जवाब चार सौ आता है और बटे चालीस। चालीस से हमें चार सौ को तकसीम करने पर दस हासिल होते हैं और इसे ज़रब बीस से हमें जवाब मालूम करना है। बीस ज़रब दस बराबर दो सौ। दो सौ को लिखने के लिए हम सी का दो मरतबा इस्तेमाल करते हैं। सौ जमा सौ बराबर दो सौ, यानी दो मरतबा सी लिखा जाता है, इसलिए नंबर एक वाला जवाब सही है, इसलिए हम नंबर एक वाले दायरे में रंग भरेंगे। एम तफरीक डी तकसीम एल, यहाँ पर भी हम कीमतें डालेंगे और इसके मुताबिक अमल करेंगे। सबसे पहले हम तकसीम का अमल करेंगे। अगर हम पचास से पाँच सौ को तकसीम करते हैं तो इसका जवाब दस आता है और हज़ार तफरीक दस करते हैं तो इसका जवाब नौ सौ नब्बे आता है। यहाँ पर मुतबादिल चार ये सही जवाब है, इसलिए चार नंबर वाले दायरे में हम रंग भरेंगे।